हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। पटवारी 2023 के लिए आज हम नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं और ये जो पेपर हम इसमें लेके आए हैं वो है 18 दिसंबर 2017 का प्रथम शिफ्ट का पेपर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें कवर किए गए हैं। जो भी प्रश्न नहीं आते उनको नोट डाउन कर लीजिएगा, जो आते हैं उनको एक बार से एक बार सुन लीजिएगा तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। आपको अगर पटवारी निकालना है तो प्रीवियस ईयर्स आपको बहुत अच्छे से कंप्लीट करने रहे होंगे, क्योंकि आपको इससे पता चल जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन है। और पिछली बार पेपर में बहुत सारे शिफ्ट हुए थे तो अलग-अलग पेपर का अलग-अलग क्वेश्चन आए हुए थे, तो जिससे आपके बहुत सारे प्रश्नों की प्रैक्टिस भी हो सकती है। इसी के कारण मैं आपके लिए ये कोर्स लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर से स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर का सर्वाधिक तेज, सर्वाधिक शक्तिशाली तथा सर्वाधिक मूल्यवान श्रेणी कौन सी कहलाती है? तो अभी जो वर्तमान में सर्वाधिक तेज और सर्वाधिक शक्तिशाली मूल्यवान श्रेणी है कंप्यूटर की, वो है सुपर कंप्यूटर। कौन सी है सुपर कंप्यूटर? भा-, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर किसने बनाया है, अमेरिका ने या जापान ने? कम, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि भारत अभी हमारे विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी एक शॉर्टकट कुंजी है जिसका उपयोग एम एस वर्ड में मार्जिन के बीच में समान रूप से कंटेंट वितरित करने के लिए किया जाता है? समान रूप से कंटेंट वितरित। देखो कंट्रोल प्लस एल का मतलब होता है आपको लेफ्ट में, अ, जाना हो, लेफ्ट अलाइन करना हो। आर का मतलब होता है अगर आपको राइट में करना हो, और ई का मतलब होता है आपको सेंटर में करना हो, और जे का मतलब होता है जस्टिफाई करना हो, मतलब एक दूसरे को इक्वल क्लियर करना हो। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, कंट्रोल प्लस जे, एल से लेफ्ट, आर से राइट, ई से सेंटर और जे से क्या होता है जस्टिफाई। मतलब जब आपको, अ, वर्ड में मार्जिन के बीच समान रूप से कंटेंट वितरित करना हो तो आप किसका यूज़ करेंगे, कंट्रोल प्लस जे का करेंगे। मैंने बहुत सारी शॉर्टकट कुंजीज का ऑब्जेक्टिव भी बनाया हुआ है और अलग से भी वीडियो बनाया हुआ है। इसके अलावा M S Excel, M S, power point, Word, इनके भी वीडियो बनाए हुए हैं, अगर नहीं देखिए तो देख लीजिएगा। इसी का ही, अ, जो हमारा पटवारी का कोर्स चल रहा है उसमें आपको playlist में मिल जाएगा mp patwari ग्रुप 2, वहाँ पर आपको उसके सभी वीडियोस मिल जाएंगे। कंप्यूटर के बहुत सारे क्वेश्चन करवाएं। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो दिन में आने वाला है, मध्य प्रदेश के 700 प्लस क्वेश्चन, अगर वो कर लेंगे तो मध्य प्रदेश का कोई भी प्रश्न आप कर पाएंगे। मैराथन वीडियो रहेगा, एक डेढ़ घंटे का वीडियो रहेगा, उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, डैश एक एल्गोरिथम या दृश्य या चित्रमय निरूपण है। देखो डैश एक एल्गोरिथम, एल्गोरिथम की बात हो रही है तो इसका मतलब है कि ये कुछ मैथ से संबंधित है, तो प्रोग्राम तो होगा नहीं, सिस्टम भी नहीं होगा। अब आपका आंसर होना चाहिए डाटा या फ्लो चार्ट में। तो देखो यहाँ पर बोल रहे हैं कि दृश्य या चित्र में है, तो चित्र में डाटा तो होता नहीं है, तो क्या हो जाएगा आंसर, चित्र में क्या निरूपण है, चित्र में फ्लो चार्ट निरूपण है।
आपको सबसे पहले कोई भी ऑप्शन दिखे तो आपको एलिमिनेट करने की, आपको जो मेनली आपको दो आंसर दिख रहे हैं स्ट्रॉन्ग, उनको आपको फिर उनमें से सोचना चाहिए कि आपको इसमें अगर आपको आंसर नहीं आता है तो आपको उन दोनों में से ही सोचना चाहिए। इवन अगर आपको आंसर आता होगा तो आप चारों में से कोई भी जो होगा वो आप लगा ही देंगे। फ्लो चार्ट में प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बारीकियां शामिल नहीं होती हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। स्प्रेडशीट का निर्माण करने और फॉर्मेट करने के लिए प्रयुक्त होने वाला एक शक्तिशाली टूल। इस सबसे पहले ये ध्यान रखिए स्प्रेडशीट काय में होती है, तो स्प्रेडशीट काय में होती है, एक्सेल में होती है। अब वो क्या बोल रहे हैं, स्प्रेडशीट का निर्माण करने मतलब जो स्प्रेडशीट का निर्माण करता है और फॉर्मेट करता है, उसको फॉर्मेटिंग करना है, कुछ उसमें समस्या आ गई है, कुछ एडिटिंग करना है, तो इसमें कौन सा शक्तिशाली टूल उपयोग होता है, Adobe Photoshop tool, Microsoft Office PowerPoint या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल। तो मैंने अभी बताया था कि स्प्रेडशीट का निर्माण कायम होता है एक्सेल में, तो इसी में ही इसको टूल, इसको फॉर्मेट करने की प्रक्रिया रहेगी किसमें, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक एक्सेल एक ऐसा अनुप्रयोग है जिसमें गणितीय सांख्यिकी की गणना के साथ बहुत बड़ी मात्रा में डाटा को व्यवस्थित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वेबसाइट के पहले पेज को क्या कहा जाता है। वेब, जैसे ही हम वेबसाइट के, देखो ये कंप्यूटर का पहला पेज नहीं बोल रहा है, ये वेबसाइट का पहला पेज बोल रहा है। H T M JavaScript page भाषा से संबंधित होता है, होम पेज कंप्यूटर में होता है। तो जो पहला पेज रहेगा वो क्या रहेगा, होम पेज ही। वेबसाइट का भी पहला पेज होम पेज कहलाएगा और कंप्यूटर का भी अब कोई भी काम करो उसका पहला पेज भी होम पेज कहलाएगा। होम पेज को मुख्य पेज भी कहा जाता है। तो वेबसाइट का पहला पेज क्या कहा जाता है, होम पेज कहा जाता है। याद रखिएगा, वेबसाइट का पहला पेज क्या कहा जाता है, वेबसाइट का पहला पेज होम पेज कहा जाता है। चार बिट्स का समूह क्या कहलाता है, चार बिट का समूह बोलते हैं। बाइट मतलब आठ का हो जाएगा, किलोबाइट एक हज़ार चौबीस हो जाएगा। तो इस ये देखो एक निबल होता है वो चार बिट्स के बराबर होता है। कौन होता है, निबल। निबल जो होता है वो चार बिट्स के बराबर होता है। एक निबल बराबर चार बिट्स, एक मेगाबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस किलोबाइट और एक किलोबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस बाइट। एम एस वर्ड में एक शब्द की जगह उसके पर्यायी शब्द को बदलने के लिए किसका उपयोग करते हैं, थिसॉरस का उपयोग किया जाता है पर्यायवाची शब्द को बदलने के लिए। ये लास्ट वाले उस वीडियो में भी क्वेश्चन था। ब्लेस एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो टेक्स्ट और डाटा की एडिटिंग को सुविधाजनक बनाता है। एडिटिंग को तो पावर पॉइंट में तो स्लाइड बनाई जाती है, पेंट से हम पेंट करते हैं। एडिटर्स और पब्लिशर्स, तो इसमें से एडिट के लिए एडिटिंग को सुविधाजनक बनाता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एडिटर्स हो जाएगा। देखो हमने सबसे पहले ये दोनों को एलिमिनेट कर लिया था, फिर हमको लग रहा था इन दोनों में से हो सकता है, तो ये एडिट क्योंकि एडिटिंग की सुविधाजनक बनाता है इसलिए आंसर क्या हो जाता है, एडिटर्स हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है, स्मार्ट आर्ट किसका फीचर है? फोटोशॉप का, एम एस वर्ड 2007 का, टैली का, कोरल का। एम एस वर्ड 2007 का फीचर है। स्मार्ट आर्ट किसका फीचर है? तो स्मार्ट आर्ट फीचर है किसका? एम एस वर्ड 2007 का फीचर है। यह क्या करता है स्मार्ट आर्ट? किसी भी जो आप टेक्स्ट लिख रहे हो उसको सुंदर बनाता है, अट्रैक्टिव बनाता है। कौन? स्मार्ट आर्ट किसको बनाता है? टेक्स्ट को। किसका फीचर है ये? एम एस वर्ड 2007 का फीचर है। स्मार्ट आर्ट किसका फीचर है? एम एस वर्ड 2007 का फीचर है। अगला क्वेश्चन है, किस बटन का उपयोग एक्टिव विंडो को टास्क बार तक ले जाने किया जाता है? देखो एक्टिव विंडो को टास्क बार नीचे होता है, आप मिनिमाइज कर देते हैं तो नीचे आ जाता है, तो वो यही बोल रहे हैं, तो आप क्या कर लोगे, मिनिमाइज बटन एक्टिव विंडो को टास्क बार पर लाने के लिए प्रयोग की जाती है, जबकि मैक्सिमाइज विंडो को टास्क बार से स्क्रीन पर लाने के लिए करते हैं। यूआरएल के दो महत्वपूर्ण भाग होते हैं, ICP, ICP, IP, TCP IP, ISP, TCP या एफटीए फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, ये T C P transfer protocol control protocol है, the protocol and domain नाम। तो यूआरएल के दो महत्वपूर्ण भाग कौन से होते हैं? तो देखो सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में यूआरएल यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर का एक सबसेट होता है। इससे ज्ञात होता है कि आइडेंटिफायर रिसोर्स को उन्हें पुनः प्राप्त करने का तरीका उपलब्ध है। यूआरएल में प्रोटोकॉल और डोमेन नेम होता है। यूआरएल में मेनली क्या होता है? तो यूआरएल में सबसे पहले होता है एक प्रोटोकॉल और क्या होता है एक डोमेन नेम। तो यूआरएल के दो महत्वपूर्ण भाग कौन-कौन से होते हैं? एक होता है प्रोटोकॉल और एक होता है डोमेन नेम। यूआरएल के दो मूलभूत भाग कौन-कौन से होते हैं? प्रोटोकॉल और क्या होता है, डोमेन नेम नेम होता है। यूआरएल और डोमेन नेम यूआरएल के यूआरएल के दो मूलभूत मूलभूत भाग कौन से होते हैं? प्रोटोकॉल और डोमेन नेम होते हैं। एक से अधिक प्रोसेसर वाला, प्रोसेसर ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, मल्टी प्रोसेसर हो जाएगा। सुपर कंप्यूटर भी मल्टी प्रोसेसर। डाटा को लॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करना क्या कहलाता है? सर्चिंग तो होगा नहीं क्योंकि आप सर्च नहीं कर रहे। रिप्रोड्यूसिंग, क्लासीफाइंग, देखो दूसरा और चौथा तो सर्चिंग प्रोड्यूसिंग नहीं लग रहा है, पहले और तीसरे में से देखेंगे हम सॉर्टिफ या क्लासीफाइंग। तो जब लॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करते हैं तो किसका यूज़ करता है, क्या कहलाता है, सॉर्टिंग। डाटा को लॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करना क्या कहलाता है, सॉर्टिंग कहलाता है। डाटा को लॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करना क्या कहलाता है, सॉर्टिंग कहलाता है। सॉर्ट प्रक्रिया से एक्सेल में डाटा, नंबर या अल्फ़ाबेट के अनुसार सॉर्ट प्रक्रिया में जो डाटा को प्रविष्ट कराते हैं वो किसके अनुसार कराते हैं? या तो डाटा हो या नंबर हो या अल्फ़ाबेट हो, उसी के अनुसार कराते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्डवेयर है? असेंबलर, कंपाइलर, सर्वर या इंटरप्रेटर। तो देखो, जब आप सर्वर से जोड़ते हैं तो सर्वर एक हार्डवेयर होता है, बाकी ये लैंग्वेज के ट्रांसलेटर हैं। और सर्वर एक हार्डवेयर है जिसे क्लाइंट की सेवा के लिए डिज़ाइन किया जाता है। असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर ये सभी सॉफ्टवेयर हैं। कंप्यूटर का मुख्य प्रोसेसर इसके द्वारा संगठित किया जाता है, किसके द्वारा? मदरबोर्ड, पावर सप्लाई, कीबोर्ड या मॉनिटर। तो कंप्यूटर का मुख्य प्रोसेसर किसके द्वारा, मुख्य जो प्रोसेसर है वो किसके द्वारा होता है? मदरबोर्ड के द्वारा। मदरबोर्ड क्या होता है? मदरबोर्ड एक प्रिंटेड परिपथ बोर्ड होता है, इसे मेन बोर्ड या सिस्टम बोर्ड भी कहते हैं। मदरबोर्ड में मुख्य प्रोसेसर संगठित होता है। एक्सेल डाटा और टाइम को किस रूप में स्टोर करता है? टेक्स्ट डाटा के रूप में, नंबर्स के रूप में, बुल बुल्स के रूप में या फॉर्मूलाज के रूप में। तो एक्सेल क्या होता है? ये एक डाटा स्प्रेडशीट होती है और जो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा तैयार हो जाता है। इसमें डाटा और टाइम नंबर्स में स्टोर्स होते हैं। इसमें डाटा और टाइम किसमें स्टोर होते हैं? नंबर में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक्सेल में डेटा और टाइम को किस रूप में आप सेव करते हैं, किस रूप में आप स्टोर करते हैं। डाटा और टाइम को स्टोर करना है तो डाटा और टाइम को स्टोर किस रूप में करते हैं? नंबर्स के रूप में स्टोर किया जाता है। डाटा और टाइम को किस रूप में स्टोर किया जाता है? नंबर्स के रूप में स्टोर किया जाता है। अगला पूछ रहा है इनमें से क्या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? डीबीएमएस तो शुरू में ही दिख रहा है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। बाकी सभी एंटीवायरस हैं, एवास्टा, मैकेफी, अवीरा, ये सभी क्या हैं? एंटीवायरस हैं। अगला उपयोग है डैश का उपयोग डाटा और पासवर्ड की सुरक्षा के लिए किया जाता है। इंक्रिप्शन, ऑथेंटिकेशन, वेरिफिकेशन या कंप्यूटर। अब देखो कंप्यूटर तो होगा नहीं। ऑथेंटिफिकेशन द्वारा क्या करते हैं कि आप अपनी पहचान बताते हैं और जो इंक्रिप्शन होता है वो जानकारी को एक एल्गोरिथम की सहायता से परिवर्तित करता है। डाटा और पासवर्ड की सुरक्षा के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इंक्रिप्शन का ही उपयोग किया जाता है। डाटा और का डाटा और पासवर्ड की सुरक्षा के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इंक्रिप्शन का उपयोग किया। वेरिफिकेशन में तो हम वेरीफाई करते हैं नंबर से, किसी चीज़ ईमेल से। ऑथेंटिफिकेशन में अपनी पहचान बताते हो। कंप्यूटर तो कंप्यूटर ही होता है। तो जब भी डाटा और पासवर्ड की सुरक्षा के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इंक्रिप्शन का उपयोग किया जाता है। एक पेज के प्रिंटिंग एरिया से बाहर का रिक्त स्थान, मतलब जो प्रिंट में नहीं आता है वो क्या कहलाता है? Header, footer, footer, clay part या मार्जिन। तो जो मार्जिन जो एरिया रहता है उसको छोड़कर प्रिंट किया जाता है, तो मार्जिन एरिया प्रिंटिंग एरिया से बाहर का रिक्त स्थान होता है। ऊपर का स्थान हेडर कहलाता है, नीचे का फुटर कहलाता है और जो प्रिंटिंग एरिया से बाहर होता है वो क्या कहलाता है? वो मार्जिन कहलाता है।
आप एक बिजनेस लेटर लिखने के लिए किस एप्लीकेशन का उपयोग करेंगे? तो जब आपको कोई भी रिज्यूम बनाना हो, बिजनेस लेटर लिखना हो, तो आपको एम एस वर्ड का उपयोग करना रहता है। एम एस एक्सेल से आप स्प्रेडशीट बनाते हैं और एम एस पावर पॉइंट में आप स्लाइड बनाते हैं। तो ये ये याद रखिएगा, अगर आपको बिजनेस लेटर लिखना है तो किसका उपयोग करेंगे? एम एस वर्ड का उपयोग करेंगे। इस वर्ड में हमको टाइपिंग की, एडिटिंग की, फॉर्मेटिंग की और प्रिंटिंग की सुविधा दी जाती है। इस कारण से बिजनेस लेटर हमेशा एम एस वर्ड में लिखे जाते हैं। ये हमारे कंप्यूटर की कंप्लीट हुई। अब हम हिंदी के क्वेश्चन करेंगे। हिंदी के क्वेश्चन करने से पहले अगर आप मध्य प्रदेश पटवारी की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे सरल भाषा में टू द पॉइंट अकॉर्डिंग सिलेबस के अकॉर्डिंग नोट्स ले सकते हैं। बहुत ही सरल भाषा में तैयार किए गए हैं। फ्लो चार्ट डायग्राम का यूज़ किया गया है, जो की पॉइंट यहाँ से पूछे जाते हैं उनको कवर किया गया है। और सबसे मेन चीज़ इसके साथ मिलने वाला है ये व्हाट्सएप का ग्रुप। इस व्हाट्सएप के ग्रुप में आपकी तैयारी कराई जाती है, महत्वपूर्ण अपडेट दिया जाता है, महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ यहीं पर कराई जाती हैं। ये ग्रुप आपके लिए एक रामबाण का काम करता है। यही वो ग्रुप है जहाँ पर आपको चाहे मैथ्स की ट्रिक्स हो, चाहे रीजनिंग की ट्रिक्स हो, उनके क्वेश्चन हो, कंप्यूटर की शॉर्टकट की हो, हिंदी की वोकेबलरी हो, इंग्लिश की वोकेबलरी हो, इंग्लिश के मीनिंग हो, सभी आपको यहाँ पे कराया जाएगा। कल मैंने यहाँ पे विक्रय मूल, क्रय मूल, बट्टा से संबंधित क्वेश्चन कराए हैं। वो ऐसे वैसे क्वेश्चन हैं जो ट्रिक से आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आप बड़ा करके कैसे सॉल्व कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर्स में उस टॉपिक से कितने प्रश्न आए, तो ये सभी आपको इस ग्रुप में कराया जाता है। मेरी सभी वीडियोस की पीडीएफ यहाँ पे दी जाती है, करंट अफेयर्स की पीडीएफ यहाँ पे दी जाती है। तो अगर आप ये नीला लेना चाहते हैं तो आप मुझे ऊपर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो इसमें यहाँ पर आपको हर कुछ, हर टॉपिक, हर सिलेबस का कवर होगा। साथ में आपको ये दस बुकलेट आप भारत में कहीं भी रहते हो सात से आठ दिन में आपके पास डिलीवर हो जाएगी। स्वर सहित व्यंजन को किस क्या कहते हैं? मतलब जो जिसमें स्वर भी होता है और व्यंजन भी, उस व्यंजन को, स्वर सहित व्यंजन को क्या कहते हैं? तो जिस व्यंजन के बाद हलंत लगा होता है वो वो जिस व्यंजन के साथ हलंत लगा होता है उसमें से आप समझ लो कि स्वर हट जाता है, और जब ही उसमें स्वर हलंत को हटा देते हैं तो ये मतलब उसमें स्वर जुड़ जाता है। तो हलंत ही मेन स्वर सहित और स्वर रहित को अलग करता है। तो याद रखिएगा ये स्वर रहित होगा। और स्वर रहित व्यंजन कैसे होते हैं? जब उसमें हलंत लगा देते हैं तो हलंत से वो स्वर्ग स्वर हट जाता है। अम अहा क्या कहलाते हैं? अम अहा कहलाते हैं अनुसार, और विसर्ग को बोलते हैं अयोगवाह। विसर्ग जैसे कि ये लिखा है सहा, इसको ये विसर्ग होता है, और जहाँ भी ये लगा होता है वो कौन से शब्द कहलाते हैं? वो अयोगवाह कहलाते हैं। और जहाँ पे अम और आहा लगा होता है वो अनुस्वार कहलाते हैं। और अयोगवाह कौन से कहलाते हैं? जहाँ पे विसर्ग लगा होता है।
जी, ये जो स्वर होते, ये जो ध्वनियाँ होती हैं ना ये स्वर होती हैं ना विसर्ग होती हैं। आ और आह क्या आ जाते हैं? आह स्वर में आते हैं, व्यंजन में आते हैं या इनमें से किसी में नहीं आते हैं। तो अनुस्वार और विसर्ग को अयोगवाह कहते हैं। ये ध्वनियाँ ना तो स्वर हैं ना ही व्यंजन है। अम आह अयोगवाह कहलाते। तो ये ना तो क्या होती हैं, स्वर होती हैं और ना होती हैं ये व्यंजन। इनको क्या बोला जाता है? इनको अयोगवाह बोला जाता है। अनुस्वार और विसर्ग मिलकर क्या बनाते हैं? अयोगवाह बनाते हैं। आज दसवीं की परीक्षा का परिणाम, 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 इसमें क्या आएगा? तो परिणाम आएगा। ये शुद्ध वाक्य आपको इसमें डालना था। सीमा ने कल डैश काम नहीं किया, इस वाक्य में सही निपात का सही निपात का चयन किया। तो अपन पहला पहला लगा के देखते हैं, सीता ने कल ही काम नहीं किया था। दूसरा, सीता ने कल मात्र काम नहीं किया था, तो मात्र तो लग ही नहीं रहा है। सीता ने कल भर काम नहीं किया था, सीता ने कल भी काम नहीं किया था। ये पहल, अब आप देखेंगे पहला और चौथा सही लग रहा है। देखो निपात वो होता है जिसमें आप कोई भी चीज़ वजनदारी में बात करते हैं, बहुत ताकत लगा के जिस वर्ड पर पूरे सेंटेंस में ज़्यादा फोर्स दिया जाता है वो निपात के अंतर्गत आता है। तो देखो ये चौथा हमको दिख रहा था, सीता ने कल भी काम नहीं किया था, तो भी इसमें निपात होकर आ जाएगा। निपात शब्द को बल प्रदान करते हैं। आनंद का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? हिमांशु, तुरग, प्रमोद या राजराज। तो आनंद का पर्यायवाची हो जाएगा प्रमोद। आमोद, प्रमोद आनंद को ही बोलते हैं। हर्ष, सुख, आमोद, मोद, प्रमोद, उल्लास। एक बहुत सारे पर्यायवाची का एक ऑब्जेक्टिव लेके आऊँगी जिसमें आपके पूरे पर्यायवाची और विलोम शब्द क्लियर हो जाएंगे। जिसके सर पर चंद्रमा हो वो क्या कहलाएगा? चंद्रशेखर। जो देने योग्य होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको देय बोलते हैं। परिच्छेद का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? परिच्छेद का परिधन छेद हो जाएगा। संयोग का विलोम क्या होगा? वियोग हो जाएगा। अना प्रत्यय से बना शब्द अना, वंदना, देखो अनाचार में तो अना प्रत्यय दिख ही नहीं रहा है, अनचाहा में भी नहीं दिख रहा है, यहाँ पे अना दिख रहा है लेकिन वो आगे दिख रहा है, उपसर्ग में तो ये भी नहीं होगा। अब एक ही आंसर दिख रहा है आपको वंदना, तो इसमें लास्ट में अना दिख रहा है तो यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला है चंद्रभाल शब्द में भाल सा चंद्र कौन सा समास होगा? जब ये इस प्रकार से मतलब किसी की आप तुलना कर रहे हो, किसी कोई दो शब्द दिख रहे हो लेकिन वो दोनों शब्दों का अर्थ ना निकल रहा हो, किसी तीसरे के बारे में बता रहा हो, तो चंद्रभाल किसी तीसरे के बारे में इशारा कर रहा है, तो यहाँ पे कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। नाक पर गुस्से का अर्थ क्या होता है? नाक पर उस गुस्से का मतलब होता है तुरंत क्रोध करना। क्या होता है? तुरंत क्रोध करना। सामाजिक का शुद्ध रूप क्या होता है? सामाजिक का शुद्ध रूप सामाजिक, सामाजिक। वैसे जो क्वेश्चन है उसमें भी सही लिखा है। अगला क्वेश्चन है, उधर गरजती सिंधु लड़ियाँ लहरियाँ कुटिल काल के जालों सी चली आ रही हैं, फेन गलती फन फैलाएँ ख्यालों ख्यालों सी। देखो इसमें एकदम से भयानक टाइप का आपको लग रहा है, भयानक सा दृश्य हो रहा होगा, तो कौन सा रस हो जाएगा इसमें? भयानक रस हो जाएगा। अगला है, उदित उदय गिरी मंच पर रघुवर वाल पतंगा, बिग बिग से संत सरोज सब हर से लोचन भ्रंग। देखो इसमें क्या दिख रहा है, उदित उदय गिरी मंच पर, उद, उद, उदित उदय हुआ कहाँ पे? गिरी मंच पर, रघुवर बाल पतंगा, बिग से संत सरोज सब, बिग से संत सरोज सब। तो यहाँ पे किसी को दूसरे को रूप पूरे तरह से रूप दे दिया है तो वहाँ पे क्या हो जाएगा? रूपक अलंकार हो जाएगा। रूपक एक अर्थ अर्थालंकार होता है और इस पे उपमेन पर उपमान का आरोप किया जाता है, इसको क्या बोलते हैं? रूपक अलंकार कहते हैं। उसके पास कितना धन है, इस वाक्य का विस्मयादिबोधक क्या हो जाएगा? विस्मयादिबोधक कोई भी चीज़ को सरप्राइजिंगली बोल देना उसको विस्मयादिबोधक बोलते हैं। उसके पास कितना धन है, आप क्वेश्चन में पूछ रहे हो तो उसके पास कितना धन है, इस प्रकार से आप पूछ रहे हैं तो क्या आ जाएगा? उसके पास कितना धन है। इसका विस्मयादि रूपक है कितना धनी है। देखो उसके पास कितना धनी है, इस वाक्य का विस्मयादिबोधक कैसा हो जाएगा? उसके पास कितना धन है, क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो इसका हो जाएगा वह कितना धनी है। उसके पास कितना धन है, इसका मतलब क्या आप बोल रहे हैं? मतलब उसके पास कितना धन है मतलब आप इसका अर्थ यही निकाल रहे हैं कि वह कितना ज़्यादा धनी है। अगला क्वेश्चन है, चमचमात चंचल नयन विच घूंघट पटझीन, मानहु सुर सरिता बिमल झल विचरत सुजुग मीन। जहाँ भी मानहु, जानहु, जानो, मानो आ जाता है तो वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो क्या है ये? उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। फ्रेंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरी व्हाट्सएप, टेलीग्राम, Facebook, Twitter, Insta की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरा इंस्टा अकाउंट है A K A N K S H A one nine five seven, तो आप मुझे इंस्टा अकाउंट पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक G.K with आकांक्षा के नाम से, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook group आप ज्वाइन कर सकते हैं G.K with आकांक्षा से। इसके अलावा अगर आपने आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव नहीं कराया है तो six two six zero one nine zero nine double four पर आप अपना नंबर मुझे व्हाट्सएप पर सेव करा सकते हैं। वहाँ स्टेटस के थ्रू आपको महत्वपूर्ण अपडेट मिलता रहेगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर मिलते रहेंगे। नौ रसों में किसको रसराज कहा जाता है? श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। बिन किस भाषा का उपसर्ग है? बिन उर्दू भाषा का उपसर्ग है। बिन किस भाषा का उपसर्ग है? सॉरी, बिन हिंदी भाषा का उपसर्ग है। बिन किस भाषा का उपसर्ग है? बिन हिंदी भाषा का उपसर्ग है। बिन किस भाषा का है? बिन हिंदी भाषा का उपसर्ग है। अब हम अगला पढ़ते हैं, सामान्य ज्ञान का हिंदी हमारा कंप्लीट हुआ। पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में लेदर कॉम्प्लेक्स कहाँ है? लेदर कॉम्प्लेक्स देवास में है। मेला घाट बाघ संरक्षण को, बाघ संरक्षण किस राज्य में है? मेला घाट। मेला घाट बाघ संरक्षण को प्रोजेक्ट टाइगर के तहत नो रिजर्व में उन्नीस में शामिल किया गया और ये कहाँ पर है? मेलाघाट मेलाघाट महाराष्ट्र में है। भारत में सबसे पहले चिकित्सीय महाविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया था? कोलकाता में स्थापित किया था। मध्य प्रदेश में अपनी क्षेत्र प्रसिद्ध क्षिप्रा नदी के तट पर कौन सा, ये छात्रवृत्ति नहीं है, टाइपिंग मिस्टेक है ये। मध्य प्रदेश में क्षिप्रा नदी के तट पर कौन सा भारतीय शहर पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? उज्जैन में पाया जाता है। <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। किस आयोग ने केंद्र राज्य के रिश्तों का परीक्षण किया है? सरकारिया आयोग ने किया है। आज मैं आपको मध्य प्रदेश के करीब 800 से 800 प्लस प्रश्नों का मैराथन लेके आऊँगी तीन चार बजे। उसको देखना जरूर देखिएगा, उसको देखना मत भूलिएगा, उससे आपका पूरा का पूरा mp gk का जो है सार तैयार हो जाएगा। एक एयर इंडिया के किस पूर्व सीएमडी को रेलवे बोर्ड का, देखिए पुराना क्वेश्चन है। उनतीस अगस्त को किसके अवसर पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? हॉकी के जादूगर ध्यानचंद के जन्मदिन पर मनाया जाता है। किस तिथि को भारत में आपातकाल की घोषणा की गई थी? 1975 से 1977 में की गई थी। 25 जून 1975 को यह हुई थी। भारत द्वारा ढका हुआ भूपृष्ठ का प्रतिशत कितना है? 2.4 प्रतिशत। भारत का ढका हुआ भूपृष्ठ का हिस्सा कितना है? दो दशमलव चार प्रतिशत है। भारत दक्षिण एशिया में भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश है और भौगोलिक दृष्टि से विश्व का सातवां बड़ा देश है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन सामान्य ज्ञान के। ये ही हमारा आज का सेट था। अगला सेट हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कमेंट करके बताइए। अगर आप हमारे पटवारी के नोट्स लेना चाहते हैं, M P P S C prelims के नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे ऊपर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। Okay friends, thank you.